Hello everyone, welcome to Shivkirpa study point and I am your Kripa ma'am. Dears, आज हम अपनी टेंथ क्लास की इंग्लिश बुक first flight का फोर्थ चैप्टर करेंगे। चैप्टर का नाम है from the diary of Anne Frank. Anne Frank की डायरी के कुछ अंश हम आज पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले ये देखिए, ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये Anne Frank की फ़ोटो है। नीचे क्या लिखा है? This is a photo as I would wish myself to look all the time. ये एक वो फोटो है जो मैं दिखना चाहती हूँ हमेशा ऐसी ही। Then I would maybe, और तब शायद मैं ऐसा दिखूंगी। Have a chance to come to Hollywood, जब मुझे एक मौका मिलेगा, चांस मिलेगा to come to Hollywood, Hollywood में आने का। इसका मतलब है जो Anne Frank थी उनका शायद हॉलीवुड में जाने का सपना था, इसलिए उन्होंने ऐसा लिखा है। Anne Frank 10 अक्टूबर 1942। Anne Frank ने ये लिखा था 10 अक्टूबर 1942 को। Now see lesson में क्या है। बिफोर you read, आप पढ़ें उससे पहले क्या जानना जरूरी है लेसन के बारे में, देखिए। Anneliese Maria Anne Frank 12 June 1929 February March 1945। जो एनेलाइज मारिया थी, जिनका शॉर्ट नेम था, निक नेम था Anne Frank, वो 12 जून उन्नीस सौ उनतीस को जन्मी थी और फरवरी मार्च 1945 तक वो इसी दुनिया में रही थी, जीवित थी। उसके बाद उनका स्वर्गवास हो गया था। वाज ए जर्मन, वो एक जर्मन की महिला थी। बोर्न जेविस गर्ल, वो एक जेविस, जेविस का मीन्स होता है यहूदी, यहूदी लड़की थी। हु रोट, जिसने लिखा, while in hiding with her family, जब वो अपने परिवार के साथ हाइडिंग छुपे हुए थे, and four friends in Amsterdam, और उन अपने चार दोस्तों के साथ एम्स्टर्डम में। During the German occupation of the Netherland, वो जर्मन में थे, occupation of the Netherland, Netherland के काम से। इन वर्ल्ड वार सेकेंड, जो दू-, दूसरा विश्व युद्ध हुआ था उसके दौरान। Her family had moved to Amsterdam after the Nazi gain power in Germany, but were trapped when Nazi occupation extended into the Netherland. क्या कहा है इसमें? हर फैमिली, उसका परिवार, उसका परिवार had move to Amsterdam, Amsterdam चला गया था। After the Nazis gain power, जब नाजियों ने शक्ति को प्राप्त कर लिया था, सत्ता को प्राप्त कर लिया था, इन जर्मनी, जर्मनी में। बट दे वर ट्रैप्ड, लेकिन उनको पकड़ लिया गया, उनको ढूंढ लिया गया।
When the Nazi occupation, जब नाजियों का ऑक्यूपेशन पेशा, नाजियों का जो काम था वो एक्सटेंडेड फैल गया था इनटू नीदरलैंड, नीदरलैंड में भी। As persecutions against the Jewish population increase, इस बात का ध्यान रख करके, प्रिकॉशंस का मतलब होता है ध्यान रखना, तो इस बात का ध्यान रखते हुए कि जो जेविलिश थी, यहूदी थी, उनकी पॉपुलेशन, उनकी आबादी इंक्रीज वहाँ पर दिन ब दिन बढ़ रही थी। द फैमिली वेंट इनटू, जो परिवार था वो चला गया था, इनटू हिडिंग इन जुलाई 94, 1942 में छुपने के लिए, उनका परिवार 1942 में छुपने के लिए चला गया था। इन हिडन रूम्स, जो छप, छुपने के लिए जो स्पेशल कमरे बनाए गए थे वहाँ पर चला गया था। In her father's Otto Frank's office building, जो कि उसके पिता जिसका नाम ओटो फ्रैंक था उसकी ऑफिस की बिल्डिंग थी। After 2 years in hiding, वहाँ छुपे रहते हुए उनको 2 साल हो गए थे। उसके बाद the groups of destroyed and transported to the concentration camp system, उसके बाद ये जो ग्रुप था जो वहाँ पे छिपा हुआ था वाज डिस्ट्रॉयड, इसको ख़त्म कर दिया गया था, एंड ट्रांसपोर्टेड, इसको बदल दिया गया था to the concentration camp system, एक कंसंट्रेशन कैंप सिस्टम में। वेहर अन्य डाइट ऑफ टाइपस, जहाँ अन्य का अंत हो गया था टाइपस के कारण, जो अन्य थी वो मर गई थी टाइपस की बीमारी के कारण। टाइपस की बीमारी होती है सन्निपात, जैसे जिसे हम अपनी भाषा में सुनपात बोलते हैं, वैसे ही टाइपस होता है सन्निपात, ठीक है। तो इस सन्निपात की बीमारी के कारण अन्य की मृत्यु हो गई थी। इन बैर्गन बेल्सन, जहाँ कहाँ पे हुई थी, बैर्गन बेल्सन में। Within days of her sisters Margot Frank, जब उसकी बहन मार्गरेट फ्रैंक थे उसी के दिनों में, मतलब जब उसकी बहन मार्गरेट फ्रैंक की मृत्यु हुई थी उसी के कुछ ही दिन बाद जो अपनी एनी थी उसकी भी मृत्यु हो गई थी। Her father Otto the only survivor of the group, उसका पिता ओटो केवल वही था जो कि इस ग्रुप में जिंदा बचा था। रिटर्न टू एम्स्टर्डम, वह वापस एम्स्टर्डम आया। आफ्टर द वार एंडेड, जब इस युद्ध का अंत हो गया। To find that her diary had been saved, उसने पाया कि जो उसकी डायरी थी एनी की उसको बचा लिया गया है। Convinced that it was a unique record, तब उसने ये पता लगाया, उसको ये पता चला कि ये तो एक यूनिक रिकॉर्ड है, अद्वितीय रिकॉर्ड है।
He took action to have it published. उसने एक्शन लिया, उसने कार्यवाही शुरू कर दी इसको पब्लिश कराने की, इसको छपवाने की। In English under the name the diary of a young girl. The diary of a young girl के नाम से इसे छिप-, छपाने की उसने कोशिश की। आगे देखिए क्या है। The diary was given to Anne Frank for her thirteenth birthday and chronicles the events of her life from 12 June 1942। जो ये डायरी थी एनी की, वाज गिवन, उसे दी गई थी कब? फॉर हर थर्टींथ बर्थडे, उसका जब तेरहवां जन्मदिन था, जब वो 13 साल की हुई जब, तब उसे डायरी दी गई थी। एंड क्रोनिकल्स द इवेंट्स, ये उन घटनाओं को, उन, अ, घटनाओं को संजोए हुए थी अपने अंदर, ऑफ हर लाइफ, उसके जीवन की, फ्रॉम 12 जून, 12 जून 1942 से अंटिल इस फाइनल एंट्री, और इसकी जो अंतिम एंट्री थी वो थी 1 अगस्त 1944, 1 अगस्त 1944। It was eventually translated from its original Dutch. ये पूर्णतः ट्रांसलेट की गई थी, लिखी गई थी, छापी गई थी फ्रॉम इट्स ओरिजिनल डच, जो इसकी ओरिजिनल स्थिति थी वैसी की वैसी, इनटू मैनी लैंग्वेजेज, बहुत सारी भाषाओं में, and became one of the world's most widely read books, और ये बन गई थी पूरे संसार में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। There have also been several films, इसके ऊपर बहुत सी सेवरल फिल्म्स, बहुत सारी फिल्में बनी थी। टेलीविजन्स, टेलीविजन पे भी इसको दिखाया गया था। एंड थिएट्रिकल प्रोडक्शन, और जो थिएटर होते हैं जहाँ नाटक वगैरह दिखाए जाते हैं उन, उनमें भी इसे प्रदर्शित किया गया था। And even one opera based on the diary, हालांकि ये एक ओपेरा बेस्ड डायरी थी, साधारण सी एक लड़की की डायरी थी। Describe as the work of a mature and insightful mind, ये डिस्क्राइब करती थी, वर्णन करती थी एक काम का, ऑफ मैच्योर, एक बहुत ज़्यादा समझदार व्यक्ति की तरह, एंड इनसाइटफुल माइंड, जिसे कि नासमझ समझा जाने वाला दिमाग था, मतलब ना समझ समझी जाने वाली लड़की की मैच्योरनेस जो थी उसको ये वर्णन कर रही थी। The diary provide an ultimate examination of daily life under Nazi occupation.
जो ये डायरी थी ये प्रोवाइड कराती है, हमें दिखाती है एन अल्टीमेट एग्जामिनेशन जो ऑफ डेली लाइफ, प्रतिदिन के जो हमारे बहुत बड़े-बड़े एग्जाम होते हैं, अपने बहुत ब-, बड़ी हमें परीक्षाएँ देनी पड़ती हैं हर रोज़, वो ये दिखाती है अंडर नाजी ऑक्यूपेशन, जब नाजियों का टाइम था, जब नाजियों ने अपना, अ, सत्ता को हथियाया था, नाजियों ने जब अत्याचार किए थे उसके दौरान की। Anne Frank has become one of the most renowned, जो Anne Frank थी वो सबसे ज़्यादा स-, समझी जाती थी। मोस्ट रिनाउड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा खोजी जा रही थी। एंड डिस्कस्ड, और इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस चर्चाएँ की जा रही थी। ऑफ द होलोकास्ट विक्टिम, जो, अ, उस महामारी के शिकार हुए थे उन लोगों में से। तो ये था बिफोर यू रीड में जो हमने Anne Frank के बारे में पढ़ा है। अब हम देखेंगे अपना जो लेसन है वो डायरी में उसने क्या लिखा है और कैसे लिखा है। सबसे पहले Anne Frank ने बताया था कि वो ये डायरी क्यों लिख रही है, डायरी लिखने का पर्पज़ क्या है, ये सब उसने बताया था। बाद में उसकी डायरी के कुछ पेज उसने लिखे थे। तो देखते हैं Anne Frank क्या कहती हैं। Writing in a diary is really strange experience for someone like me. Writing in a diary, एक डायरी में लिखना इज रियली स्ट्रेंज, वास्तव में बहुत अद्भुत एक्सपीरियंस है, अनुभव है, फॉर समवन, किसी के लिए भी, लाइक मी, जो मेरे जैसा हो। Not only because I have never written anything before, केवल इसलिए नहीं, नॉट ओनली, केवल इसलिए नहीं क्योंकि मैंने पहले कुछ लिखा नहीं है, बट आल्सो, लेकिन इसलिए भी, बिकॉज, क्योंकि it seems to me then later on neither I nor anyone else will be interested in this miss sign of a 13 year old school girl. क्या कहा है कि no, not only, but also seem because, क्योंकि इट सीम्स टू मी, ये मुझे लग रहा है, दैट की लेटर ऑन, बाद में, नाइदर आई नॉर एनीवन, ना तो मैं ना कोई और दूसरा, विल बी इंटरेस्टेड, इंटरेस्ट लेगा, इसमें रुचि दिखाएगा, in the miss science, miss science का मतलब जो विचार मैं इसमें लिखूंगी उनमें, विचारों में, of 13 year old school girl, 13 साल की छोटी बच्ची जो कि स्कूल गोइंग गर्ल है, उसके विचारों में कोई रुचि नहीं दिखाएगा। ओ वेल, ठीक है, इट डिडंट मैटर, ये कोई बात नहीं है, ये मेरे लिए ज़्यादा मायने नहीं रखता है। आई फील लाइक राइटिंग, मैं महसूस कर रही थी कि मैं लिखूं। And I have an even greater need to get all kind of things off my chest. And और I have even greater need, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी to get all kind of things, सभी तरह की जो चीज़ें थी मेरे अंदर, ऑफ माई चेस्ट, मेरे अंदर मेरे दिल में जो भी चीज़ें थी उसे मैं निकाल दूँ, ये भी मेरी, मेरी बहुत बड़ी ज़रूरत थी। Paper has more patience than people. जो पेपर हैं, कागज़ हैं, उनमें इंसानों से ज़्यादा सहनशीलता होती है। पेशेंस मीन्स सहनशीलता। आई थॉट, मैंने सोचा, of this saying on one of those days when I was feeling a little depressed and was sitting at home with my chin in my hands. I thought, मैंने सोचा, ऑफ दिस सेइंग, इस जो कहावत है, सेइंग मीन्स कहावत, मैंने इस कहावत के बारे में तब सोचा, वन ऑफ दोज डेज, उन दिनों में से एक दिन, व्हेन, जब, I was feeling a little depressed, मैं थोड़ा परेशान थी, एंड वाज सिटिंग, बैठी थी, एट द होम, अपने घर में, with my chin in my hands, मैं अपनी ठोड़ी को अपने हाथों में लिए हुए, मतलब अपनी ठोड़ी के ऊपर हाथ रखे हुए मैं बैठी थी। बोर्ड एंड लिस्टलेस, मैं बोर थी, बहुत ज़्यादा, उम, उब-, उबी हुई थी, एंड लिस्टलेस मतलब मुझे बिल्कुल भी किसी चीज़ में रुचि नहीं थी। Wondering whether to stay in और गो आउट, वंडरिंग घूमने के लिए, वेदर टू स्टे इन, या तो मैं घर के अंदर रहूँ और गो आउट, या बाहर चली जाऊँ, ऐसा मैं सोच रही थी। आई फाइनली स्टेड, मैं अंत में घर में ही रुक गई। वेयर आई वाज, जहाँ पर मैं थी। Brooding, yes papers does have more patience, और मैं ये ब्रूड कर रही थी, बुदबुदा रही थी कि हाँ कागज़ जो है उनमें ज़्यादा सहनशीलता होती है। एंड सिंस, और इसलिए I am not planning to let anyone else read this stiff black notebook grandly referred to as a diary. क्या कहा इसमें? सिंस, क्योंकि आई एम नॉट प्लानिंग, मैं कोई प्लान नहीं कर रही थी, to let anyone else read this, किसी दूसरे को ये पढ़ाने का, मतलब मैं किसी दूसरे के लिए नहीं लिख रही थी। This stiff black, stiff black एकदम सच-, सच्ची बात कहना, स-, एकदम सच्चाई बताने वाली नोटबुक को grandly referred to as a diary, जिसे मैंने साधारणतया एक डायरी का नाम दिया था। Unless I should ever find a real friend, unless तब तक, तब तक मैं किसी को नहीं दिखाऊंगी जब तक I should ever find a real friend, जब तक मुझे कोई एक वास्तविक दोस्त, सच्चा दोस्त नहीं मिल जाता।
It probably won't make a bit of difference. It इससे प्रोबेबली शायद, इससे शायद won't make a bit of difference, शायद कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बिट ऑफ डिफरेंस बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा। उसने सोचा कि मैं ये डायरी किसी को दिखाऊंगी ही नहीं तो ये लिखने से शायद कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। Now I am back to the point that prompted me to keep a diary in the first place. And now और अब I am back to the point, मैं अपने उसी पॉइंट पर, उसी बिंदु पर फिर से वापस आई। दैट की प्रोमोटेड मी, जिसने कि मुझे प्रमोट किया, मुझे प्रेरित किया टू कीप ए डायरी, एक डायरी लिखने को, इन द फर्स्ट प्लेस, पहले स्थान पर। I don't have a friend, पहली बात तो ये थी कि I don't have a friend, मेरा कोई दोस्त नहीं था। Let me put it more clarify, आओ मुझे इससे थोड़ा ज़्यादा क्लैरिफाई करने दो, थोड़ा ज़्यादा अच्छे से समझाने दो। सिंस, क्योंकि no one will believe that a thirteen year old school girl is completely alone in the world. जो दूसरी बात थी वो क्या थी? No one will be believe, किसी को भी विश्वास नहीं होगा, दैट कि थर्टीन ईयर ओल्ड गर्ल, एक तेरह साल की बच्ची, इज कम्प्लीटली अलोन, पूर्ण तरीके से अकेली है, इन द वर्ल्ड, इस संसार में। एंड आई एम नॉट, और मैं भी नहीं थी। आई हैव लविंग पेरेंट्स, मेरे बहुत प्यारे माता पिता थे। And a sixteen year old sister, और एक सोलह साल की बहन है। And there are about thirty people I can call friends, और यहाँ पे थर्टी पीपल हैं, तेरह लोग हैं जिन्हें मैं अपना दोस्त कह सकती हूँ। आई हैव ए फैमिली, मेरा एक परिवार है। लविंग आंट्स, प्यार करने वाली आंटियाँ हैं, चाचियाँ हैं। एंड ए गुड होम, और एक प्यारा घर है, सुंदर घर है। No on the surface I seem to have everything, no नहीं, ऑन द सरफेस, सरफेस पर मतलब ऊपर से देखने पर, आई सीम मुझे ऐसा प्रतीत होता है, टू हैव एवरीथिंग मेरे पास सब कुछ है, except my one true friend, मेरे एक सच्चे दोस्त के सिवा, एक सच्चे दोस्त के सिवा मेरे पास सब कुछ है। ऑल आई थिंक, मैंने जो कुछ भी सोचा, about when I am with my friend, जब मैं अपने दोस्तों के साथ थी, साथ होती हूँ, is having a good time, ये एक बहुत अच्छा समय होता है। I can't bring myself to talk without about anything but ordinary everything every day.
I can't bring my self, मैं अपने आप के जो चीज़ें होती हैं, अपने मन की जो चीज़ होती हैं, वो उन्हें नहीं बता सकती हूँ। एनीथिंग, कुछ किसी के भी बारे में, बट ऑर्डिनरी, लेकिन साधारण बातें कर सकती हूँ। एवरीथिंग, प्रत्येक चीज़। मैं दोस्तों के साथ अपने दिल की बात शेयर नहीं कर सकती, केवल साधारण बातें ही कर सकती हूँ। We don't seem to be able to get any closer. We don't seem, मुझे ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि to be able to get any closer, और ज़्यादा पास जाने का मौका हम मिले सक, मिल सकता है। मुझे ये नहीं लगता कि हम और ज़्यादा पास आ सकते हैं। एंड और दैट्स द प्रॉब्लम, यही प्रॉब्लम है, यही कठिनाई है। May be it's my fault, शायद ये मेरी कमी हो सकती है, मेरी गलती हो सकती है। That we don't confide in each other, कि हम एक दूसरे में विश्वास नहीं कर पाते हैं। इन एनी केस, किसी भी केस में, that just how things are, ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें जिस प्रकार चल रही हैं, एंड अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, they are not liable to change, इनको बदला भी नहीं जा सकता है। This is why I have started a diary, इसीलिए मैंने डायरी को लिखना शुरू किया। To enhance the imagine image of this long waited friend, to enhance प्रेरित होकर के, द इमेज उस चित्र से, ऑफ लॉन्ग वेटेड फ्रेंड जिसका मैं लंबे समय से इंतजार कर रही थी उस दोस्त की, इन माई इमेजिनेशन अपनी मेरी कल्पनाओं में। I don't want to jot down, I don't want to jot down, मैं ऐसे ही कोई, कोई कुछ नहीं लिखना चाहती थी। जोट का मतलब होता है उबड़ खाबड़ लिखना, जिसका कोई आ, मतलब ही ना निकलता हो, ऐसी बातें मैं नहीं लिखना चाहती थी। द फैक्ट इज दिस, सच्चाई यह है, diary the way most people would do, diary जैसे कि बहुत सारे लोग लिख सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग अपनी डायरी को ऐसे ही उबड़ खाबड़ लिख देते हैं, वैसे मैं अपनी डायरी को नहीं लिखना चाहती थी। But I want the diary to be my friend, लेकिन मैं इस डायरी को अपनी दोस्त बनाना चाहती थी। And I am going to call this friend Kitty, और मैंने अपने इस दोस्त का नाम रखा किटी। तो डियर स्टूडेंट, ये अपना जो फर्स्ट पार्ट है लेसन का यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको क्लियर हो गया है, अच्छे से समझ में आ गया है। अब वीडियो अगर पसंद आई है, सब कुछ समझ में भी आ गया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अभी तक चैनल पर को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो किस चीज़ का इंतजार, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे सेट कर लेना ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great time.